कैसे हो आप लोग सब बढ़िया हो ना बढ़िया ही होना चाहिए आप लोगो वैसे आज आपका आठ मई है और आज हम लोग जो है ना एक पहतरिन डिसकस करने वाले हैं गो किया अभी तक हम लोग fraction के definition को पढ़ रहे थे अच्छा आज हम लोग fraction का definition देखेंगे और ये देख के इतन हैं किसी fraction को कैसे जानेंगे कौन सा बड़ा fraction है इन सब पर विचाव करना आज हम लूग सीखने बाले इसको complete करने के बाद सब्सक्राइब करने लेंगे जेसे में और बूरूंगा की 1 × 2 में आखिर आप क्या心 होगcej कुछ समझ में नावत है इस तरह कुशन को अच्छे ढंग से करना सिखेंगे चाहिए जोड रहे या घटाओ रहे या गुना रहे या भाग रहे सब कुछ कूछ करेंगे सब कुछ क्रियर क्योंकि इस टाइब का पोश्टन जो हम लोग इसने पहले वाले क्लास अच्छे ठीजर नंबर अगर वह अच्छे ठंस कर लियो होए ना तो बांकि जो घ्लाइस आने वाला है वह इतनी लंबा इसना लंबा यह समय नहीं पता है अराम से जानते हैं हम भाग में क्या करते हैं गुणा में अगर यहां गुणा रहेगा तो यहां पर हम कौन सी संख्या लिखेंगे जो गुणा करने पर 3 by 2 हो जाए यह तो आसानी से जानते हैं न हम लोग वही चोटा माटा काम हम लोगो आज सीखना है ज अच्छा इस निसान को देखी रहा तो यह कौन से निसान को यहां से देखो लाल रख में इस तरह के क्रॉस के निसान को कही ना कही आपने जरूर दिखा होगा कहां पर डॉप्टर क्लिनिक में या पर किसी मैडिकल स्टूर या फिर एम्बूलेंस के गारी में इस तरह का ल यहां पर आपको गारे में इस तरह का पलस का निसांग लाता है उसको देखकर कि उसको आपको बोलते हैं हाँ इसको पहले जाने देते हैं क्योंकि यहां पर वैक्ति गंभी रिस्तिती में है उसका इलाज किया जाना है जहां पर भी यह निसान दिखता है आपकी दिमाग में हमेशा आता है यहां पर वैक्तियों का इलाज किया आता है उनका सेवा किया जाता है तो हमेशा ये समझना आखे लिए Red Cross आया कैसे हम लोग बात करते हैं ये पहली बार इस Red Cross एक संस्था हुआ करती थी 1902 के दसक में उससमें जो ये Red Cross संस्था क्या करती थी कि युद्ध में जो भी चोटिल हो गया उसका इलाज करती थी ये संस्था और इसका सिंबोल हो गरता ये निसां Red Cross और इतना दो किसी का सेवा करना किसे का इलाज करना ये जो है एक एक बहतरीन काम है इस बहतरीन काम को सब को सराना करता अब उसी के लिए जो है हम लोग 8 मही को पूरे वर्ल्ड लेवल पर हम लोग वर्ल्ड रैड क्रोस दिवस मनाते हैं ठीक है वर्ल्ड क्रोस दिवस मनाते हैं और यह हम लोग जान गए रैड क्रोस जो इस अंस्था थी और इसी रैड क्रोस के कारण एक निसान बनाया गया रैड ड्रंका क्रोस और जब भी कहीं पर हमेसा उसके बाद से जहां पर वी इलाज हो इस निसान का प्रियूग किया जाने लगा इसके लिए यहां पर वैक्तियों का इलाज होता ठीक है समझ रहे हो तो हम लोग वहाँ पर रैड क्रोस का वो लोग निसान उप्योग करने लगे तो हम लोग को ध्यान में रखना है कि लिए रैड क्रोस क्या होता चलो हम लोग जो अब fraction का definition बोलोगे तो आप बोलो कि भईया अभी तक तो हम ये परते हुए आये हैं कि fraction जो है किसी whole part का पतलब मालो ये मालो एक बकसा है ठीक है इसको हम लोग 4 equal parts में बाढ़ देते हैं एक, दो, देखो 1, 2, 3, 4, 4 equal parts में इसको बाढ़ दी जब 4 equal parts में बाढ़े अर्थाथ, पूरे whole को हम लोग equal parts में convert किये उसमें से 3 parts किसी को दीए जिसको हम लोग कहें 3 by 4 अर्थाथ, fraction हम लोग बोल दीए fraction जो है ना, किसी पूरे whole का एक part है जो आप लोग करते हैं अगर मैं कहूं, ये तो बिल्कुल, या सही बोले किसी जगह जो है, किसी एक बकसी में 4 बोल रखा होगा है अभी मैं आपको सही थारा रहा हूं क्योंकि ये जो है, आप लोग के लेवर के लिए बिल्कुल perfect definition है लेकिन फिर भी मैं आपको चाहता कुछ एक बहतर को सिखाओ तो ध्यान से समझोगे, तो समझभाओगे जैसे इस बकसा है, इसके अंदर बोतल रखा होगा है इसके अंदर बोतल रखा होगा है मानलोग इसके अंदर तीन बोतल रखा होगा है कितना बोतल? तीन बोतल रखा होगा है बहतरीन इमेज नहीं बन रहा इसको fraction के form में बोलो तो आप बोलो कि भाईया हम जो है 2 by 3 बोतल को हम लोग बाहार निकाले मतलब total 3 बोतल में से हम लोग 2 बोतल को बाहार निकाले तो इसको हम लोग fraction के form में बोलो दिये बड़े आराम से ये पूरा का पूरा कि अइ install को आणि शुबित के संध दू या आगजू हो ना मतलब कीच करने हो और पूरिचन का एंवल का एक पार्ट है इस लिए इसकंव हम्वॉब्र फ्रैक्सेंग कα रहा है तो आप लोग fraction का क्या definition जानते हो, fraction is a part of hall, यह तो यह हम लोग जानते, fraction hall का एक part होता, अगर मैं कहूं, अच्छा इसी में से आप मुझे यह बताओ, यहाँ पर total 3 bottle है, अगर मैं कहूं 4 by 3, इसका क्या मतलब हो गया, क्या यह fraction नहीं है, यह तो fraction है, यह fraction है, तो 4 by 3, इसे 4 by 3 इसे बताओ, क्या निकालो गया, या इसमें तो total 3 ही बताओ, इसे 4 बताओ, हम कहां से निकालेंगे, तब तो यहाँ गल्ती हो जाएगा यह, मालोग कोई, एक paper है, इसको हम लोग 4 भाग में बाड़ दिये, 4 इक्वल भाग में, जभी बातना, इक्वल भाग में, 4 इक्वल में बाड़ती है, इसमें से मैं कहूंगा, कि total भाग 4 है, इस 4 भाग में से, आप 7 भाग को far डाल या car डाल, तो आप बहुत है, तो total तो 4 भाग किये हैं, तो 7 भाग को कैसे हम लोग सैड़ो करेंगे, कैसे हम लोग उसको निकालेंगे, क्या इसका मतलब यह 7 by 4 जो है fraction नहीं है, लेकिन आपके भूक मी जहीं, इस दिया हुआ, तब क्या करोगी, समझने का परियास करना है, मैं क्या कहना चाहा है, आपको जो definition बता है, कि एक पूरे के पूरे हॉल का एक पार्ट है, यह मेरा fraction, एक पूरे के पूरे हॉल का, मेरे बात को समझो, एक पूरे के पूरे bul completly को नहीं निकाल पाऊगे इसका मतलर क्या होआका रेक्षा याद याद किये ओके आज के भारी में और समझ दूह यह हैं मैं अदọnको कुछ नहीं जानते हो ऊसwegen भेसे jalis लिए इसे इसको ध्यान में सबसकते हो कि क्या हो थोटार हिसे रहाइं निदे बोटल में जालें जाए में आ राम से आप जो एफारी में समझ चुके हूँ. जैसे एक गोल सा पॉर्ट इसको हम नोग चार भाग में कार दी है। इसका हम लोग दो हिसा खाए तो कितना सका खाए उप प्रोटल कितना हिसा था? तो कुछ और आपको सीखना चाहिए, तो सुनिए, fraction के बारे में आज से आपको क्या ध्यान में रखना है, वो समझे रहा है, कोई जो fraction होता है, वो a बार b के फोर में होता है, देखो कोई fraction लेगा, वो बटे के फोर में रहेगा, ऐसे 6 बार 7, a और b के फोर में, जहां पर a के जगाँ पर 6 है, और b के जगाँ पर 7 है, माइनस 3, या माइनस 3, क्या यह मेरा fraction है, तो हाँ, fraction है, पैसे fraction है, हम लोग जानते हैं, जैसे 6 के आगे में पलस चिपा हुआ रहा था, उसी तरह, इस माइनस 3 के नीचे 1 चिपा हुआ है, अर्थाथ, a का वैल्यू माइनस 3 और b का वैल्यू हुआ, तो यह मेरा fraction हुआ, सकते हैं, fraction जो है, a बटे b के form में होता है, तो यहाँ पर आप लिख सकते हो, a fraction इजे नंबर of the form of a, of the form a, a b, ठीक है, a b के form में है, जहाँ पर where, a और b मेरा integer number होना चाहिए, हम लोग कल यह जान गए है, integer number क्या होता है, where a and b are integers, और integers chapter तो पूरा का पूरा पढ़े हुए हम लोग, पूरे की पूरे 8 chapter पढ़े हुए, तो समझ में ताना ही चाहिए, आप तो integers क्या होता, a and b are integers, ठीक a b, but, और लिख लो, and b कभी 0 नहीं हो सकता है, यह हम लोग कल भी सिखे थे, कि b क्यो नहीं 0 होगा, अब जानो इसके बारे में, हम लोग कल क्या सिखे थे, सुनिए, आपके सामने 4-5 example लिखते, आपको बताना है, उसमें से कौन हमारा fraction नहीं है, सुनिए, ठीकान से समझना ह तो समझ आओगे, जैसे यहां पर 3 by 4 लिखा हुआ है, माइनस 3 लिखा हुआ है, 2 by 0 लिखा हुआ है, 2 by 0 लिखा हुआ है, भीया जी, आप बोल रहे थे, 3-4 example देंगे, यहां पाच्छा दिये जा रहे है, अब तो रोग लिचे, यहां ध्यान दोक्रान लाज करते जाएगा इतना देर है example, सब example को देखो और बताने का प्रियाश करना है, कौन-कौन fraction नहीं है, अच्परा लोगा फसा हुआ है, कोई बात नहीं, लेकिन आपको सीखना है, ठीक, अब मुझे यह बताओगे, इसमें से कौन सा fraction है, कौन सा fraction नहीं, तो भीया जी, हमको यह सिखाए थे, ए और बी के form में तो होना चाहिए, सब देखे, ए और बी के form में है, या नहीं पहले यह लेक लेते हैं, अब बटे बी हाँ है, यहां माइस थ्री है, यह बी ना है, अड़े बी चिपा होगा है, एक ना है, बोलते हो, मैंने बताओगे था अच्पा होगा है, दो कून नीच होगा है, काट उसको, हटा इसको, और कहीं निखे था, यहां है, इसको काटो, कट गया, जिदिना संख्या बच गया, वो सब संख्या माँ भूणना है, इसमें से कौन फ्रैक्शन नहीं है, अच्छा भया, इस तरह रूंते हैं, हाँ जी, अब सेकेंड का गया, यह और भी म हम लोग जो है, इंटीजर्स नंबर कहाते हैं, यह यह तो मुझी भी पता था, आप फिर से बता दिये, कोई बात नहीं, यहां मैनिस 3 है, तो मैनिस 3 इसके अंतर आ रहा है, 3, 4, इंटीजर्स नंबर, 2, 1, इंटीजर्स नंबर, 0, 1, इंटीजर्स नंबर, लेकिन यह अपने आप में डिफाइड नहीं है, समझे हो ना, जब उसका वैल्यू निकाल होगी ना, वो खुल परिमे संख्या है, आप उसको लिख नहीं सकते हो, मतलब पोइंट के बाद आती चलेगा, आती चलेगा, आती चलेगा, मतलब यह कभी accurate मान नहीं निकलेगा, रूट तरी अब यह जानते हैं, कोई दू फ्रैक्शन दिया हुआ है, उसमें बड़ा छोटा कैसे ध्यान में, पैसे निकालते हैं, उसको समझ लेते, बीगर इसमोर किस प्रकार निकालते हैं, इसको जाना, तब हम लोग अगर यह जान लेंगे ना, तो असेंटिंग और, इसेंडिंग सब कुछ समझ जाएंगे, एक बात ध्यान में रखना छोटे, क्या, दो फ्रैक्शन को जानना, यह हम लोग इससे पहले भी सिखे थे, तो आज हम लोग सिर्फ और सिर्फ रिविजन करने वाले, ठीक है, अगर भूल गए हो, तो अच्छे से देख करके इसको रिक्याप कर यहां ध्यान दोगे, दो मैठड होता है, पहला मैठड देखेंगे, किसी भी दो फ्रैक्शन में, कौन सा फ्रैक्शन ग्रेटर है पहचानने का, तो सिंपल सा भ्यान में रखोंगे, तो समझ ही जाओगे आप, ऐसे यहां पर 6 by 7 और 2 by 3, ओके, 6 by 7 और 2 by 3, और हम लोग क्या 3 और 6 को multiply, 6 गुनाती, अब देखते हैं, यह अपना अलग multiply हो रहा है, और 7 गुना तो अपना अलग multiply हो रहा है, तो कितना हो गया, 6, 18, 17, 14, तो बटा कोन है, यह बटा है, therefore, 6 by 3 greater than 2 by 3, इस परकार हम लोग जो है, यह बनाते cross multiplication की द्वार, सिंपल सा कोना कोनी गुना करते, और हम लोग यह पता कर लेते, कौन से संख्या बड़ी है, लेकिन यह तभी काम देगा, जब 2 fraction दिया हुआ, लेकिन जब 2 से ज़्यादा fraction दिया हुआ रहेगा, तब कैसे बताओगे, मैं यहाँ पर पहले, इस method से, यहाँ पर मैं total 3 question आपको देरा बनाने के लिए, वो आप पताना है, again, minus 9 by 2, यह लेकिन ध्यान देखाए, तिसरा number question थोड़ा संभल के चलना, फस जाओगे, इतना समझ के चलना, minus 9 by 2 और minus 3 by 7, इस 3 number वाले question में थोड़ा संभल के चलना, मैं बार बार करता, इसमें गलती हो जाएगा, अगर ध्यान नहीं दोगे तो, चौथान एक question में दे ही देता हूँ, minus 2 by 4, यह आपके बाद का कोई question आगी, कभी बोलते हैं, तिन question देंगे, कई हो, आप देते हैं, 4 question गलत बात, देख लो, 4 question तो 4 question, अधिक लगए तो बोलना, मैं कम कर दूँगा, 5 question हो जाएगा, यहां ध्यान दो, 1, 2, 3, 4 इसा को बनाओगे, यहां पर यह minus लगा हुआ है, ठीक है, अब यहां ध्यान दोगे, अगर मां दो दोनों में minus लगता, तो क्या करते हैं, एक इसको भी देख लेखते हैं, तो हम लोग प्रोच मल्टिपिकिशन करते हैं, सब कुछ करते हैं, यहां minus लगा हुए, यहां minus 6 गुना 3 करते, चा के साथ minus ह 7 करते, minus 2 गुना 7, यहां minus 14 आगया है, यहां minus 18 आगया, बताओ तो minus 18 और minus 14 में कौन लगेटर है, यहां तुरस बताए देते हैं, हम लोग यह जानते हैं, जब दोनों में minus लेगा, यहां पारो, अगर आपको ध्यान में आएगा, तो मुझे बताओगे, हम लोग यह integers में प माइनस 18 और minus 14 में दोनों में greater कौन है, तो आप बोलो कि भाईया, मुझे पता है, तो दोनों में greater कौन है, तो देखते हैं, minus 18 को जहां पलिए, minus को पर जहां पलिए, 18 और 14 में बड़ा कौन है, तो 18 बड़ा है भाईया जी, जैसे minus symbol लगेगा, तो जो सब से बड़ा है, वो लोग पाचानते, अर्थात ये 18, जो माइनस 18 है जो है, वो छोटी संख्या हो गई, अर्थात यहां पर 6,27 मिलार लेस देन हो जाएगा, बताओ, कहां समश्या है आपको, कहीं समश्या नहीं, इस 4 कोशन को पहले बनाओ, तो देखो, कहां से, मतलब कहां पर आप डाउट मे आप आगे बढ़ोगे ना, तो आगे बहुत समश्या आने वाली है, इसके बाद तो समझ में ही नहीं आएगा आपको, अगर यहां पर डाउट रहा तो, ठीक, और हम लोग इस पर जादा कोशन नहीं कर रहे हैं, मुझे पूर्ण कह विस्वास है आपके उपर, कि हम लोग ऐसा पहले पढ़े होगे हैं, तो आपके दिमाग में ख्याल में जरूर होगा, हम लोग आगे बढ़ेंगे, क्योंकि जल्दी जल्दी हम लोग को पूरा कपरास ले, बस तंप्लेट कर देना है, इंटेजर में 8 class लगा, लेकिन fraction में उतना class नहीं लगने वाला, इतना समझ क क्योंकि हम लोग इंटेजर में जो पढ़े होगे हैं, बस समझ लोग वही सब कुछ है, ज्यादा कुछ नहीं है, ठेक, बस रते हैं, आप इंटेजर अच्छे से पढ़े होगे, तब, मिरे ख्याल से आपको सब कुछ समझ में आ गया, इस पास second method देख लिया जाए, जो second method ह हम लोग सीखेंगे न, वो आप चाहे जितना आपको fraction दे, सब में लगा सकती हो, बदा चुटा पहचानने के लिए, और सेम method का प्रियोग करके आप ascending और descending और, मतलब अब जो method हम लोग सीखने वाले हैं, वो method आपके लिए बेहाद important होने वाला है, क्योंकि इसी का प्रियो में यहाद important है, बहुत important है, बवज इसी का प्रियोर करके सुन लो, कहां कहां यह काम देने वाला, पहला यह काम देगा, कौन सा fraction बढ़ दा है, कौन सा fraction छोटा है, उसको भाचानने में, फिर यह काम देगा आपका ascending और descending order में, दोनों यह काम देने वाला, और कौन साथा ब मैं बार बार बोल रहा है यह रूचछे तंग से आपको शिखना है स्टार्ट किया जा यह ज़से क्रास मल्टिक्लिकिटिकिसन लगवाद क्या पहला मेथड क्या है पहला गूल है कि LCM निकाला है ठीक है किसका LCM जो हर रहेगा जो डिटर्मिनर रहेगा आपका उसका आपको LCM निकालेना है तो कहीं पर आप 7 और 3 का LCM निकालोगे तो 7 और 3 का LCM निकालोगे तो 7 और 3 का LCM हम लोगा निकल जाएगा 7 x 3 21 निकल गया आपने जाथी 21 निकल गया तो 21 LCM लिख लिए बता यहां तक में कोई कोई समश्य है तो बोला है 21 LCM लिख लिए अब जो है सकेंड काम है आपका सिफ टेवल पढ़ना है और कुछ ना करना पहला काम जो भी डिनोमिनेटर था जो भी डिनोमिनेटर था उसका आपको LCM निकाल लेना था एल्जियम निकालने के बाद तेवल परेंगे पहले डिमवनीटर के निमेरेटर के भड़ना पहले हर के असलिक्णाले EX- twitch पर सुनलघ। मेरेसे सम्झाता नीто इचे वाली संख्या का लें निचे वाले संख्या का टे बाबल भी परिएंगे थीच चड़़ साथ और तीieron्ि का यह निगारि का लिए और साथ का पहरा पर्ण कितने पिर नीचे में तीन है हाँ यहां पर माइनस थत माइनस लगा दिए अब देखो मेरा यह बन चुका है अर्थात इसको हम लोग कह सकते माइनस अलग-अलग कर लेंगे आइ मइनस बढ़र अब दोने मेंस फट इसे कोण बटा है मैंनस इसे कौन बटा है तो आप बोलोंगे अगर माइनस हटा देंगे तो 18 बड़ी संख्या हो जाएगी लेकिन माइनस लगाने के बाद 18 छोटी संख्या अर्थात माइनस 18 बाइंक इस यह चोटी संख्या हो गए तो हम लोग यहां से जान गए इस तरह यहां पर निसान लगा दियो कि यहां पर चोटी संख्या यही बढ़ कर ले ना तो यह बात रहें अर्थात यहां यह संख्या, यह वला मेरा यह संख्या, आप यह, therefore, minus 6 by 7, less than minus 2 by 3, बस बन गया, कितना असान था, थाना असान, हाँ भी है, बहुत असान था, यह सब कोश्चन बनाओंगे, पहले खुद से बनाओंगे, यह कोश्चन में मिलाने वाला, यह चारो कोश्चन आप लोग अभी त के सामें रखने वाला, मिलाने वाला, टीक है, तो चारो कोश्चन बन गया होगा आप से, हाँ यह कब का बना के बैटे होगा है, आप जल्दी मिलाइए न, तो सुनिए, बारी-बारी से मिलाना है कोश्चन आपको, टीक है, पहला नुमर कोश्चन देखोगे, 2 by 7 और है इनुमिनेटर का इन टेवल पढ़ना है, तो नीचे वाले संख्या का पहारा पढ़ेंगे, 7 के पहारा में 63 कितने बार में आता, 9 का पहारा दो बार 18 हो गया, कोमा का कोमा, फिर 9 का टेवल पढ़ेंगे 63 कितने बार में आता, 7 बार में 7 का पहारा तीन बार, 21, मेरे ख्याल स से समझ में आ रहा होगा हाँ जी जेरफोर यह 18 बटे 63 जो है इस संख्या का हिमान है 21 बटे 63 यह आपका 3 by 9 का हिमान है तो यहां से हम लोग बोल सहकते हैं 2 by 7 less than 3 by 9 बस बन गया पस यह सब्सक्राइब करना होता और क्या ही था कुछ ना था कोशन में सब्सक्राइब कोशन देखोगे 1 by 3 और 2 by 6 है अब यहां पर 1 by 3 और यह दो ती नमबर कोशन हम लोगे ठीक है क्या है मानिस 9 by 2 बांकी बोसा वक कुछ से बनाओगे और है आपका मानिस 3 by 7 2 और 7 का हम लोग पहले LCM लेंगे तो लेते हैं न 14 हो गया 2 के टेप अब सुन लो दो ही श्टेप था पहला श्टेप था LCM लेना LCM ले लिए दूसरा श्टेप था नीचे बाले का टेबल परना पढ़ते हैं 2 के पहारे में 14 7 बार में आएगा 7 का पहारा 9 बार 63 तो 63 यहां मानिस थे तो मानिस लगा दिए एंड था दे लगा दिए जल दो जो है वही लगाएंगे यहां साथ के पारा में 14 दो बार में आएगा 2 का पहारा 3 बार श्टा मानिस चागो गया मेरे खेल से आपको समझ में आ गया माइनस 63 बाइ 14 और माइनस 6 बाइ 14 नीचे का denominator हर मेरा same हो चुका है अब यहाँ पर symbol लगाना है माइनस को पहले हटाओ कौन सी संख्या सबसे बड़ी है 63 माइनस लगाने के बाद वो संख्या सबसे छोटी हो जाएगी less than लगा दिये अर्थात minus 9 by 2 less than minus 3 by 7 समझ में आया इस तरह आप चारों कोश्ण बनाओगे मैंने एक नमबर और ती नमबर समझा दिया है अब अब देखो अब इसी तरह यहाँ पर अगर एक और संख्या बढ़ा दी जाए यहाँ पर कौमा एक बटे आपका एक और संख्या में बढ़ा देता है चलो यहाँ पर बढ़ा देता है आपका तीन बढ़ा देता है 1 by 3 बढ़ा दी तो 7, 9 और 3 इस तब का LCM 63 ही आएगा वांकि सब कुछ सेम रहेगा सिर्फ यहाँ पर क्या करना है तीन के टेवल में 63 कितने 10s में आता तो 3 का पहारा भरेंगे और 63 देख लो जब 3 संख्या तीन फ्रेक्षन आपके सामने रहेगा तो किस परकार से हम लोग यह पता करेंगे कि कौन सा फ्रेक्षन ग्लेटर है और कौन सा फ्रेक्षन छोटा है स्मॉलर है उसको कैसे पता करेंगे वो देखना है अभी पांच मिनिट अच्छे डंग से स्रियस हो के प्राइक कर लो ओके कभी दिक्कत नहीं आएगा अच्छे डंग से पांच मिनिट आपको ध्यान देना है यहां ध्यान दो तीन के पहारे में 63 कितने टैंस में आएगा दिन प्रेश्च पीया लुक्त के लिखेंगे तो देख दो 18 by 33 लिखे फिर 20 by 33 लिखें फिर 20 by 33 लिखें यहां पर यह चोटा था इसे लेसे लगा दिये यह दोना आपसे बरावर में घृत कर देंगे बता कहीं कोई समस्च्चा नहीं पिज्द कर देंगे अर्था यहां पर एक अब देखो इस्तव को अलब कर देते हैं माइनस 63 और 6 में कौन ग्रेटर था तो बोलोगे 63 और 6 में 63 ग्रेटर था जैसे इसको हटाएंगे तो कौन जिसन क्या हो जाएगे फिर से समझने का परियास करोगे । जैसे तो बोलोगे ये संख्या हो गाया ये इस दोनों में क्या ऐहां माइनस है याम प्लस है जािए से काम करना आ है जिसका हमानитель तो लिए ये किसका मां था न्याई है बात करेंगे ये किसका मां था तो मैंस एक लास्ट वार हम दोग देखेंगे फिर यह पर सनाप्थ हो जाएगा एक लास्ट यहां अटाओ को मादेना है समझने का प्रियास करोगे सब समझ में आएगा देखें इसका एलसे निकाल सकते हो आप एलसे निकालने चीख चुके हो साथ का पहारा पढ़ेंगे 63 कितने बार में आता तो नो बार में नो का पहारा दो बार 18 कौमा लगा देए नो के पहारे में 63 साथ बार में आता साथ का पहारा तीन बार 20 फिर कौमा लगा देंगे तीन के पहारे में 63 कितने बार में आता तो 21 बार में 21 का पहारा दो बार 42 हो ग पर चौदा है तो भाई या एक्ईस बड़्डा है तो बहुती है किस्ट के तरफ मुख खोल दियुक्त ये 63 होगा ना फिर 42 और 14 में कौन बट्टा है तो 42 बट्टा है इधर मुख निकाल दी ठीक है इस तरह हमको करना था अब सुनो यह किसका चिन है 2 x 7 र 2 x 7 3 x 9 2 x 3 2 x 9 हो गया अब जो है सिम्बोल लगा देंगे जिसा सिम्बोल ओपर बिथा परस बन गया में देख एल से आप समझे पा रहे हों ओके से हम यहीं फंटा यहां पर करते हैं ओके देखते हैं यहां पर आप 3 तो समझ में आएगा आपका यहां आप देखो देखो एक राश्व वर पिर हमनों आली बारेंगे डूसे वर से मेरा फिरसे 14 ही आनी वाला सुर के पारी में 14 साथ वार दो histor का पठाए और क्टा जा WordPress साथ और चार में कौन बढ़ी संख्या है साथ बढ़ी संख्या है समझ में आगे हैं अब देखो इसके सामने वारे संख्यालिक लेते हैं मैंनस 3 बाई 2 फिर मैंनस 3 बाई 7 फिर 1 बाई 2 फिर 2 बाई 7 इस तरह हम लोग अराम से यहां पर यह सिंबोल था ना आच यहां तक हम लोग सीख चुके हैं बताओ इसमें कोई दिक्कत है कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए अब सुनो अ अब यहां तक पुरा सांत हो जाओ जितना समझ में आया बस रोग जाओ यह हम लोग निकाले थे क्या करने के लिए कौन से संख्या बड़ी है कौन से संख्या चोटी है इसमें सबसे बड़ी संख्या कौन सी है तो भईया कुछ समझ में नहावात है कौन से संख्या सबसे ब तो यह संख्या सबसे बड़ी है, यह संख्या सबसे बड़ी होगी, सबसे छोटी कौन सी है, तो 18, 21, 42, 14 में सबसे छोटी संख्या यह है, तो यह संख्या सबसे छोटी होगी, बस इतना साही काम करना था, सेम वही पंड़ा इसमें होगा करता था, तो माइनस एक्रिस, माइनस सरी गांव है जैंब फ्लीट फरी और य४ अजम ते से रहे घब्राना नहीं आपको बहुत असान पर पहला वजब पश्य टेश्ट वैजित को सिससे को बनाते हैं अब इस portion में क्या करना है यहां संजब self-diction आपके सामने आ चुका है आपके सामने यह मिठ चुका है अब यहां देखिएगा क्या करना है क्या नहीं करना है अब यहां पर इसको आपको आरो ही करम में बनाना है इसको जो है बतलब ascending order और descending order में इसको बनाना है ascending order और descending order कि एक है ascending and descending order में इसको convert करना है यहां कि हमको सिखाए भी नहीं ascending order और descending order आप इसको बनाने बोल दिए हम कैसे बनाएंगे हमसे तो नहां बनेगा तो simple साइक काम करना जितना हम नहीं बताया है अभी तदकार उतना ही आपको बनाना है पहले तो फटा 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 से इतना हम लोग सीख चुके है पहले उतना तो बना लो चलो आपके सामने जो है मैं समय देरा बनाने प्र जंदी से बना वीडियो को रोको और खुद से बन 요 के साठ आभराने संस का पारा इंस अवह घहां है इतना सा काम कर लिए फिर क्या करेंगे इसको अलगगाए अटा बट थीजए अभी कहीं पर लेंस इसको ascending order और descending order में convert करना है, तो करते हैं, तो भाईयाजी कैसे करें यही पर लिखोगे ascending order, पहरी बात यह समझने का प्रियास करोगे, कि इसमें सबसे छोटा कोन है, पहले वो देखो, यहां लिखो, ascending order, ठीक बाद descending order लिखना है, इसमें सबसे छोटा शनख्या लिखते है, इसमें सबसे छोटा कौन सा है, तो यह 14 123 सबसे छोटी संख्या है, कि इससे बड़ा संख्या कौन है, इससे बढ़ा, इससे बढ़ा है 20 64, तो 18 बटे 63 को लिख देंगे। देखो कितना आसान हो रहा है। फिर इसे बटा कौन है 42 बटे 63 को लिख देंगे। 14 बटे 63 को क्या कहते हैं इसके ऊपर क्या है दो बटे 9 कहेंगे। तो 18 बटे 63 को लिख देंगे। अच्छा होगा तो निच्चे ही लिख देना अच्छा लेगा। में पास जगह नहीं था इसके अंदूब नहीं लिख देंगे। सबसे बड़ी संख्या कोन है 42 बटे 63 रख था तिसरे नंबर पे है एक दो ती तिसरे नंबर पर यह तो टू बाई थ्री लिख दिए। 2 वाई 3 के बार छूटा कोन है सबसे बड़ी संख्या थी ना इसके तरफ मूग खोले। इतना ध्यान में रखना कि 42 के बार कौन चोटा है एक रख निकाल लो गजी दिखकत होता है तो रख में तरफ लेना है रख निकाल लिए रख में पहले दिखना 42 है बारी से कम कौन है 21 ऐगी से कम कौन है यह इसके ऑपर को है त्री पाइन पिर उसके बाद 18 के उपर कौन है पर शौकर त्री नहीं अगर आई अगर ऐसे पर आ तो ठीक वरना जैसे मैंने उपर वाटाया वेसे परना है मिरे ख्यास से आप समझ जाओगे अगे इसको इसको इसी तरह आपको करना है, इसी तरह आपको ascending और descending वाला काम करना है, पहले देखो क्या करते हैं, पहले ज़र 2 है 7 है, 2 है 7 है, इसका LC मेरा 14 होगा, 2 के table में 14 कितने times में आता, तो भीया, 2 के पहारे में 14 साथ बार में आता है, 7 का पहारा 3 बार सकती है, एक रिस करना है, फिर 7 के पहारे में 14, 2 बार में आएगा, 2 का पहारा 3 बार माइनस 4 हो गया, एक है, 2 के पहारे में 14, 7 बार में 7 का पहारा 1 बार साथ हो गया, 7 के पहारे में 14 दो बार में, 2 का पहारा 2 बार 4 हो गया, अब देखिएगा, ध्यान को लग समझेगा, समझ में सब आएगा आपको इसको अब अगला कर लेजे, माइनस एकीस बटे 14, माइनस शा बटे 14, और साथ बटे 14, और चार बटे 14, यही पर आपको नीचे लिख लेना है, तब confusion नहीं होगा, इसके नीचे लिख लो, क्या है, माइनस 3 बाइ 2, माइनस 3 बाइ 7, 1 बाइ 2, इसके नीचे लिख लो, तो आपको confusion तभी नहीं होने वाला, ओके, तभी confusion आपको नहीं होगा, इसके नीचे ही लिख लेना, अब यहां पर लिखना, ascending order, descending order, ascending order, descending order, ठीक है, अच्छे से लिख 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 लिख, और मतलब order होगा, अब क्या करना, ascending मतलब, पहले सबसे चोटा संख्या कौन सा है, इसमें सबसे चोटा कौन है, तो भईया, माइनस का पहले फंटा कतम किजए, माइनस को हटाने कबाद, एकी सबसे बड़ी संख्या थी, जैसे ही माइनस लगाए, तो एकी सबसे चोटी संख्या हो गई, ठीक है, अर्थात माइनस 3 बाई 2, सबसे चोटी संख्या, छोटा है, इसलिए इसकी तरफ आप तीर का निसान दोगए, ठीक है, इसके जश्ट बाद बड़ी संख्या कौन है, ये माइनस 6, इसके जश्ट बाद बड़ी संख्या है, अर्थात माइनस 3 बाई 7, माइनस 3 से अर्थात माइनस 6 से जश्ट बाई 7 और 4 में कौन बड़ी संख्या है, इसके जश्ट बाद 4 है, 4 के बाद 7 है, तो 4 बाई 14 गौन बड़ी संख्या कौन है, 2 बाई 7 से, मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया होगा, अब descending order देखते हैं, सबसे बड़ी संख्या कौन सी है, इस सब में minus वाला सबसे चोटा होता है, पलस वाला सबसे बड़ा होता है, अब पलस में सबसे बड़ी संख्या है, यह 7 by 14, I thought 1 by 2, 1 by 2 सबसे बड़ी संख्या है, इसके अर्थाथ, minus 3 by 7, इस से जश्च छोटा कौन है, minus 21 by 14, अर्थाथ, minus 3 by 2 होगा है, मेरे ख्याल से सब कुछ अच्छे धंचे समझ में आ गया होगा, अब हम लोग next question मतारते, अब तो बहुत जलेली question कंप्लीट करने वाले, इतना लेट नहीं लगेगा आप कंप्लीट करने मे ओके, देखो, question को देखकर के तो मन पुरा खुश हो गया होगा, कितना आसान-ासान question यहां लिखा होगा है, क्योंकि हम लोग ऐसा integers में पढ़े हुए हैं, तो आपको तलिक भी समस्या नहीं आएगा बनाने में, सारे question को बना डालो, अगर आपको LCM, अथा बिन का जोड, ब question को बनाओंगे, अब मिलाना है आपको, देखो, यहां जोड है, जोड का मतलब होता है, बरावर के हम को इस तरफ का लेना है, ठीक है, बरावर किस तरफ का लेंगे, तो कहीं लो बरावर किस तरफ का, 3 by 7 लेंगे, ठीक, जोड है, अब गटाओ करना है, खाओ कर दिए, ठी माइनस लगा दिया अर्थात माइनस वन बाए 14 यहां पर माइनस वन बाए 14 हो गया ओके यह तो समझ में आ गया नेक्ट पॉशन देखो जलेली समिलाना है पॉशन आपको यहां पर क्या है प्लस है अर्थात हमको बराबर की इस तरफ का लेना है प्लस मतलब अप्ली उल्टा घटाना है टो बाए 4 को घटाना है खटाएंगे 9 और 4 का एलस्यम कितना है छतिस नो के पहारे में चार बार में 28 हो जाएगा फिर माइनस का माइनस 4 के पहारे में 36 नो बार में आता नो का पहारा दो बार कितना होगा 18 हो जाएगा 28 में 18 घटा होगे तो 10 हो जाएगा 10 बटे 36 होगा तो यहां पर 10 बटे 36 लिखना है ठीक है next question देखोगे next question में भी आपका प्लस ही है अर्था हमको बराबर इस तरफ का लेना है 1 by 2 ले लिए प्लस है तो घटाना होगा 6 by 9 को घटाएंगे घटाते हैं 2 और 9 का LCM क्या होता है या 2 और 9 का LCM जो है वो 18 होता है 2 के पहारे में 18 नो बार में आता 9 का पहारा एक बार नो हो गया माइनस का माइनस 9 के पहारे में 18 है 2 बार में आता 2 का पहारा च्छा बार 12 हो गया अब 9 और 12 को भटाना है तो 9 तीन अर्थाथ मैनस 3 by 18 ऐसे हुआ 9 बारा को कटाएंगे 9 माइनस 12 किये अब देखो यहां प्लस है यहां माइनस है घटेगा तो 12 में 9 को कटाएंगे तो कितना होगा तीन होगा 12 के चीन माइनस को यहां माइनस 3 है समझ रहे हैं तो मैनस 3 बार 18 हो गया माइनस 3 बार 18 हो अगे नेक्ट वूशन देखेंगे हम लोग नेक्ट कोशन क्या है पलस वगए है असाथ हमको परावर की इस तरफ का लेना है तो टू बाइ सिक्स ले लिए पलस कठी कुल्टा करते घटाते नाइन बाइट को घटा देंगे अब च्छा और दो का इलसियम च्छा हो गया च्छा पहारे में च्छा एक बार में आता एक का पहारा दो बार दो हो गया माइनस का माईनस दो के पहारे में अच्छा तीन बार में आता तीन का पहारा नो बार तीन नमा 27 हम दो और मायनस 27 क्या होगा किया है यहां माइनस मेड़ीश को घटाऊ ऐनके किभी श्मस्टाइस, होगा गिल्कुल नहीं आना ही नहीं चाहिए समस्ष्य अगें माइनस है मतलब बरावर की इस तरफ का लेना है 9 by 2 लिए टिक माइनस में बस यह जानते हैं अगर दोनों पास में रहेगा तो जोड़ते बांक ही घटाते हैं तो घटा 1 by 3 को घटाएंगे घटाते हैं 2 और 3 का युल सेम्क्या होता वहारे में नोबाटी माइनस तीन के भारे में यह दो बार में दो हैएक बार दो अब 27 में 25 बट एच्छा हो जाएगा ठीक 25 बढ़े अच्छा कहीं कोई समस्या नहीं ठीक अगे नेक्ट कोशन देखते नेक्ट क्या है घटाओ है मतलब बरावर के इस तरफ का लेना है तो 3 by 6 हो गया ठीक है अगर घटाओं में दुनों पास में रहेंगा तो जोड़ते हैं वरना घटाते हैं तो घटाएंगे 1 by 4 6 और 4 मेरा 12 होता है कर रोगा एक रहें में 6 के बहरें 12 दो बर में आता दो का पारा 3 बार अच्छा मैंस का माइनस चार के बहरें 12 बार में 3 का रहा एक बार अब 3 में हमें तीन गटाएं ये तीन वडोर्डटे बारा करते हैं. थीक्व य। हमें य। मैशा बराबर के साइट नहीं नदू बीच में बता रहा हैं बलावर किस तरफ का लेना है, शिर्ट आइधरी लेए, जब दुनां पास में जाता जूर देंगे, ना इन बाइट टी, बीस और तीन का एल्ट्यम कितना होगा, साथ होगा, अब तीन के भारे में साथ कितने बार में आता, साथ है समझ करेंगे तो नगा सुट है ये चलों आपके बारे क्ट टेंगे बिड़ावर कि इस तरफ का लेते हैं क्या है अब क्या करेंगे अगर दून पास में रहें जोडते हैं तो जोडएंगे वन बाई 20 को जोडएंगे 5 और 20 ugसे मेरा 20 हो गया 5 के बाहर इstatा पास वार ऐसे यह 4 बार गया था ता ईक लिए और एक करें दो 9 inclus हो गया तो 9 by 20 यहां पर लिख देंगे अगे next गुणा है अब समझो गुणा ऐसे है इसको खुमा देंगे तो पलस हो जाएगा मतलब जो प्रोपरिटी हम लोग पलस के लिए करते थे वही प्रोपरिटी हम लोग गुणा के लिए करेंगे गुणा है तो बराबर किस तरफ का 20 हो गया अब गुणा कठी कुल्टा क्या होता भाग होता थे वाग लगा देंगे त्री वाई सेवन कैस में भाग लगा दिये यह स्वाल करने आता हम लोग को हम लोग जो गटाओ गुणा भाग पिनका सीख चुके हैं अच्छे ठंसे अब यहां पर क्या करेंगे वन बाइ भाग में भाग में आ गया जो गोना में करके तब चेंज करेंगे अब देखो क्या 6 x 7 simplify होगा नहीं, अब को ना को नहीं देखते हैं, 7 और 2 simplify होगा, नहीं होगा, 6 और 9 होगा, 3 दूनी 6, 3 तिया 9, अब तो नहीं होगा, उपर उपर multiply करेंगे, नीचे नीचे multiply करेंगे, 2 दूनी 4, सत्या 11, हो गया, 4 बटे 21, ठीक है, अगें, next question, next question क्या है, गुना है, मतलब बरावर की इस तरफ का लेना है हम लोगो, 9 by 7 ले लिए, ठीक है भी जाजी, गुना है, ठीक उल्टा करना है, हाग करना, 2 by 7 भाग करेंगे, अब भाग को हम लोग पहले गुना में converter लेते, 7 by 2, simplify होगा, 9, 7 नहीं होगा, 7, 2 नहीं होगा, 7, 7 होग एक बार में होगा, simplify होगा, अब 9 और 1 का multiply, और 1 और 2 का multiply, तो 9 बटे 2 होगा, यहाँ पर 9 बटे 2 लिख लिए, 9 by 2, next question, गुना है तो बरावर के इस तरफ का लेना है, ठीक है, तो 6 by 7 ले लिए, यहाँ पर गुना था, इसका ठीक उल्डा करेंगे, भाग करेंगे, अर्था सोना होनी नहीं होरा नहीं होरा, ओपर ओपर multiply करेंगे, इस तरह हम लोग बनाए, मेरे क्यासे सारा कोशन आपकर सही होगा, next question हम लोग और उतारते हैं, ठीक है, ध्यान से उतारना है question, देखो, ध्यान से समझना है, same उसी तरह question है, but यहाँ पर mixed fraction आपको बनाना है, यह भी ह हम लोग जानते हैं, किस परकार इसको हम लोग mix fraction में convert करते हैं, okay, अब ज़ी ज़ी इन सारे portion को आप पहले बनाऊंगे, विले क्याल से आप से बन गया होगा, आपको मिलाना है, देखो, यहाँ गुना है, गुना में क्या करते हैं हम लोग, हम लोग गुना में बरावर के इ ख़दा अर्चा सिं granny होगा को ना को ने देखते हैं तेरा और तेरा और 6 नहीं होगा, 7 और 14 होगा, सादितंए कम साथ 7 इन 14, अब 13 गुना एक उपर ता होगी, 2 अर्चा नीचे न होग तेरह बते 12 होंगे, 16, 13, 12, चला, next question, next question देखोंगे, यहाँ गुना है तो बराबर के इस तरब का लेना है, 2 by 6 होगिया, गुना कठी कुल्टा भाब करते हैं, यहाँ 1 by 3 है तो 1 by 3 कर लिए, अब 2 by 6 भाब को भाब को मैंट्टिपलाई में कनवर्ट करेंगे, 1 by 3 को कनवर्ट नएक्स सकते हुआ यहां नेक्स किया है और फॉपर उपर मुट्रीपिला एक उठीट हो गया तुर्टाश्ची यहां पर एक डाल देना है। फिक, अगे, next question देखो, next question क्या है, 9 by 2 भागा जबबा equal to 7 है, तो अराम से हम लोग भाग मसलब क्या होता है, बरावर किस तरफ का लेते, 9 by 2 पहले देंगे, अब भाग है, अगर पास में आता है तो गुना करते हैं, वरना क्या करते हैं, भाग ही करते हैं, तो 9 by 2 में भाग कर करेंगे, 1 by 7 से, तो भाग करते हैं, तो क्या होगा, simple सा भाग को गुना में convert करेंगे, गुना में convert हो गया, ये 7 by 1 हो गया, 9 2 simplify नहीं होगा, 7 1 simplify नहीं होगा, कौना को नहीं देख लेते, 9 1 नहीं होगा, 7 2 नहीं होगा, तो multiply करेंगे, तिरे 60 बटे 2, अर्थात यहाँ पर 63 बटे 2 हो गया, next portion देखेंगे हम लो, next portion क्या है, divide का है, divide में बरावर की इस तरह का लेते हैं, तो 10 by 4 हम लोग ले लिए, अगर पास रहेगा, तो गुना करते हैं, वरना भाव करते हैं, 2 by 6 से भाव करते हैं, अब 10 by 4 multiply 6 by 2, 10 4 simplify होगा, होगा, 2 बंचे 10 तो दो इस चार, 6 2 ह होगा, होगा, 2 ती अच्छा, 2 एकम 2, ठीक, अब को ना को नहीं देखते हैं, 2 तीन नहीं होगा, एक 5 नहीं होगा, तो गुना करेंगे, 5 गुना तीन उपर उपर, नीचे 2 गुना एक रता, पास तिया 15 बटे 2, यहां मेरा 15 बटे 2 हो गया, अगर यहां भाग है, कहीं कोई होगा, तो आकर पूछना है, ऐसा नहीं कि आप बस बैठे रहना है, वो काम नहीं करना है, यहां भाग है, मतलब बरावर की इस तरफ का लेना है, ले लिए बरावर की इस तरफ, आस रहेगा, तो गुना करते हैं, गुना करते हैं, गुना करते हैं, देखते हैं, क्या होता ह कुणा कुणी नहीं होगा, तो 1 गुना 3 बटे 2 गुना 1, अधिन बटे 2 हो गया, मैं 3 बटे 2 हो गया किस तरह हम लोग करते हैँ, ठीक है मेरे ख्याल से आप समझ 3 बटे 2 होगा, कहां 3 बटे 2 होगा 3 ठीक, बहुत बिल्कुल जहीं, अगें अगें अगें, नेक्ट पॉरूर् 7 से dinero करेंगेगे अब मठीब्लाइ करते हैं तो कर लेते हैं मठीपिस में कौन से बड़िभात बाद तहीं किया हो देशो मblesिबाइब करने हो दिशन नहीं होग कुर रहेगी है एक पीअट देए दिशन धार एक ज़िए दिया यह आप अब भाग मेरा पास में जाता गुना करते हैं वन बाइ 16 से गुना करेंगे देख ओपर निचे सिंप्रिफाइए नहीं होगा कोना कोनी भी नहीं होगा तो मल्टिप्लाइए करेंगे 7 8 तो लॉट है ठीक है 128 अगें 7 by 128 अगें आगे देखते हैं हमको convert in mixed fraction में convert करना है तो convert करते हैं नीचे वाले संख्या से उपर भाग करेंगे 3 भागा 17, 3 बच्छे 15, 7 5 गया 2 अब हम लोग इसको mixed fraction में convert कर लेते हैं तो इस तरह चलते हैं ठीक है तो चलो इस तरह तो क्या होगा पाँच अनुपाथ 2 बाए 3 बन गया अगें यहां देखा इसको mixed fraction में convert करेंगे 3 बच्छे 15 एक हुआ अब अरावं से 16 बटे 3 को हम लोग लिच सकते हैं इस तरह चल करके में convert करेंगे यहां 2 आया तो 6 बाए 4 को हम लोग लिखेंगे 1 पुर्णांग 2 बाए 4 मेरे ख्याल से सब कुछ समझ में अच्छे डंग से आ रहा है आप लोग को और 6 लिखेंगे हम लोग का यहां मिलाओगे 6 3 और 2 पहले multiply करेंगे इस दोरह का multiply तरी फिर प्लस 2 कर लेते हैं बटे 3 का 3 अगें वही चीद यहां पर करते हैं निच्चे बटे 4 यह बटे 4 लिख देंगे फिर दो गुना मतलब 4 और 2 का multiply फिर उपर पे जो 1s को जोड़ देंगे बस यह चुटा सा काम क लिखते हैं छतिया 18 18 18 प्लस 2 बटे 3 अर्था 18 तो 20 वहां 20 बटे 3 हो गया अगें चार्टू ने 8 प्लस 1 बटे 4 आठ एक 9 बटे 4 हो गया ठीक है पस यही काम करना है आपको अराम से मेरा बन लिया अगें इसको देखो के कैसे बनाना क्या करना है यहां पर माइनस अब गोले सप्याइब करें हैं यहां मािनस से में मायनस से में में हैं में समझ डले हारा है यहां पर हो यहां स्मार्टीर हो है करो तो चछ और म नोहँचा मुल्टीप्ला थि 손 मेरा माइनस में है अर्थार पहले हम लोग मुटिप्लाइ करते हैं पहले माइनस को ढग लो डुन हो जाएगा है मैं यहां पर दोनों मैने से पहले मुटिप्लाइ करें सबसे चोटा हो जाएगा एक और फिर से माइस लगेगा यह संख्या सबसे चोटी हो जाएगी इस तरह हम बनाते मेरे क्याते 300 का 300 कोशन आपका बिलकुल चाही हुआ होगा अब मुझे आप स्कोल बताओंगे 30 में से कितना स्कोर आया अगे हम लोग फटा पर से कुशन कर लेत यहां पर टॉटल का टॉटल साथ कोशन है इसमें से चार्फ कोशन आपको एसंदिंग और डिसेंडिंग बताना है जो हम लोग कुश का पहला नंबर रुट्वा और दुस्टा नमबर कोशन किये वरे हैं सबसी तरह आपको बनाना है कोई चेंजिस नहीं करना अगिन बस थ कुछी दिन का महमान है और हम लोग अब सिर्फ लेंग्विज वाले सवाल को अगले ग्लास में करेंगे साथ इस कुछ मेरा डेफिनेशन बचा होगा है जो कि हम लोग पढ़े हुए है उसको हम लोग एक बार रिविजन करेंगे तो कोई नहीं हो जाएगा हम लोग जैसे हम ल आज के लिए इतना है जैंगे ऑगजिवाए डवकार टे खाल करेंगे दफ़का डिविजन कर लेंगे आज के लिए इतना है जाएंगे